Hello friends, plants and pets lover में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, गर्मियाँ आ गई हैं और प्लांट्स को हमें बहुत ही ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत है। अब इनको हमें अपने प्लांट्स को धूप से बचाना है, गर्मी से बचाना है और उनको ठंडे ठंडे फर्टिलाइज़र बना करके देने हैं और केमिकल फर्टिलाइज़र अपने प्लांट्स में अवॉइड करने हैं गर्मियों में, क्योंकि एक तो इतनी तेज़ धूप फ्रेंड्स और ऊपर से हम केमिकल फर्टिलाइज़र अपने प्लांट्स को देंगे तो वो उसके चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं ख़राब होने के, मरने के। तो आप Organic Fertilizer बनाकर दीजिए। हमारे किचन में ही इतनी तरह के फर्टिलाइज़र हैं कि आप अपने प्लांट्स को सारे न्यूट्रिशंस प्रोवाइड करा सकते हैं किचन से ही, और उससे पत्तियां भी ग्रीन होंगी। और फ्रेंड पूरा एन पी के मतलब नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, उसके अलावा जो भी कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस जो भी फ्रेंड्स हमारे प्लांट्स को चाहिए वो सब हमारे किचन में मौजूद है। आप ऑर्गेनिक तरीके से फर्टिलाइज़र बना करके अपने प्लांट्स को दे सकते हैं। तो मेरा भी आज का ये है फर्टिलाइज़र, ये फ्री है फ्रेंड्स, आप शायद इसको फेंकते होंगे तो ये अपने प्लांट्स में यूज़ कीजिए। बहुत ही ज़्यादा इसमें न्यूट्रिएंट हैं जो कि हमारे प्लांट की ग्रोथ करेंगे, एकदम पत्तियां भी ग्रीन होंगी और अगर कलियां गिर रही हैं या बन नहीं रही हैं तो उसकी उसी उस समस्या को भी ये दूर करेगा। और फ्री का है फ्रेंड्स, तो इसको ज़रूर अपने प्लांट्स में यूज़ कीजिए। किसी भी प्लांट में आप यूज़ कर सकते हैं और पत्तियों पे स्प्रे भी इसको कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये क्या है? ये है फ्रेंड्स Rice Water. जब भी मैं दाल या चावल फ्रेंड्स धो करके ये पानी निकालती हूँ, मैं इसको कभी भी फेंकती नहीं हूँ, इकट्ठा करती हूँ ऐसे और अपने प्लांट्स में इसको दे देती हूँ। तो अभी मैं नाइट में इसको धो रही हूँ फ्रेंड्स राइस और दाल, तो मैं इसको नेक्स्ट डे ही यूज़ करूँगी, क्योंकि अभी नाइट में मैं नहीं करूँगी तो मैं इसको छोड़ दूँगी बारह घंटे के लिए। उसके बाद अपने ये दाल मैंने अलग से धोकर अलग रखा है पानी, और चावल का पानी मैंने अलग रखा है। तो फ्रेंड्स अब इसको नेक्स्ट डे हो गया है और मैं नेक्स्ट डे इसको एज ए फर्टिलाइज़र अपने प्लांट्स में यूज़ करूँगी। तो आप कभी भी ये पानी फेंकने की गलती मत कीजिए और फ्रेंड्स अपने प्लांट्स में इसको यूज़ कीजिए। क्या तरीके हैं इसके प्लांट्स में देने के, और ये पानी आप अपने लिए भी इन कर सकते हैं फ्रेंड, जैसे कि हेयर वॉश करते हैं तो आप इसको एज ए कंडीशनर के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही बेस्ट है ये, तो इसका कुछ भी नुकसान नहीं है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ना ही पौधों पर ना ही हमारे ऊपर। तो ये पानी एज ए फर्टिलाइज़र कैसे यूज़ करना है, ये मैंने नाइट एक नाइट के लिए छोड़ दिया था, तो अभी थोड़ा स्ट्रॉन्ग हो चुका है ये। इसमें पानी ऐड करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम डायरेक्ट राइस धोकर जो पानी निकलता है उसको डायरेक्ट पानी में दे सकते हैं तभी एकदम, तो उसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन इसको नाइट के लिए छोड़ दिया था तो इसमें पानी ऐड करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इसमें बहुत सारे बैक्टीरिया भी और गैस भी बन चुकी हैं, तो इसको थोड़ा सा डाइल्यूट आप ज़रूर कीजिए। और ये देखिए जितना मेरा फर्टिलाइज़र था इतना ही मैंने ये मिलाया है। और इसमें क्या क्या पाया जाता है फ्रेंड्स, इसमें बहुत अच्छी मात्रा में प्रोटीन है, फाइबर है, अमीनो एसिड्स हैं, इसमें कैल्शियम है, फॉस्फोरस है, जिंक और आयरन।
और इसमें फ्रेंड्स पोटेशियम भी है, जिससे हमारे प्लांट्स पे फूल और कलियाँ बनेंगी, जो बहुत ही ज़रूरी सारे न्यूट्रिएंट हैं इसमें प्लांट की ओवरऑल ग्रोथ के लिए। तो आप इसको डाइल्यूट करके ही दीजिए और अब ये एक पेस्टीसाइड का भी काम कर सकता है और आप अपने पत्तियों पे इसको स्प्रे भी कर सकते हैं। तो इसके बहुत ही फ़ायदे हैं। एक बड़ा फ़ायदा है इसका कि मिट्टी में गुड बैक्टीरिया जो होते हैं वो पनपने लगते हैं और जो बैड बैक्टीरिया हैं उनको ये ख़त्म करता है। और इसका एक फ़ायदा और है कि ये हमारी मिट्टी के पीएच वैल्यू को भी बैलेंस करके रखता है, इसलिए इसको कभी भी फेंकने की गलती मत कीजिए। और जो फूल कलियां बनती हैं उनकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है फ्रेंड्स, कलियां भी पीली होकर नहीं गिरेंगी। तो गर्मियों में ये फर्टिलाइज़र ज़रूर यूज़ कीजिए। और मधुकामिनी के लिए तो ये बेस्ट फर्टिलाइज़र है, क्योंकि इसका एक फ़ायदा है कि ये जो इस पे फूल आएंगे उनमें बहुत ही अच्छी खुशबू होगी। मतलब Organic Fertilizer से हमारे प्लांट्स के फूल में बहुत ही अच्छी खुशबू होती है, इसलिए गर्मियों में Organic Fertilizer ही यूज़ कीजिए और केमिकल अवॉइड कीजिए। तो ये देखिए मेरा फ्रेंड्स सारे प्लांट्स हेल्दी हैं। अभी जो भी मैंने प्रूनिंग की थी और बहुत ही अच्छे से ग्रोथ है और फ्लावरिंग तो हो ही रही है फ्रेंड्स। तो आप इसको फेंकने की गलती। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है मेरा दाल का पानी, इसमें देखिए झाग भी बन चुके हैं, इसमें गैसेस भी बन चुकी हैं, इसलिए इसमें पानी ज़रूर आपको और ज़्यादा मिलाना है। और ये बहुत ही अभी स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइज़र बन के तैयार है। दाल में भी बहुत अच्छी मात्रा में विटामिन प्रोटीन के अलावा इसमें फास्फोरस, कैल्शियम, नाइट्रोजन, आयरन और मैग्नीशियम भी पाया जाता है। तो ये सारे ही हमारे प्लांट के लिए ज़रूरी न्यूट्रिएंट हैं। तो कभी भी कोई ये पानी आप धो करके फेंकने की गलती मत कीजिए फ्रेंड्स, अपने प्लांट्स में आप इसको यूज़ कीजिए। बार बार मैं इसलिए कह रही हूँ फ्रेंड्स क्योंकि जो फ्री के फर्टिलाइज़र हैं वो हमारे प्लांट्स के लिए Organic Fertilizer तो है ही, और हमारे, हमें कुछ भी बाहर से ख़रीदने का ज़रूरत नहीं है, हमारे किचन में ही मौजूद हैं सारे फर्टिलाइज़र। तो इसमें मैं ज़्यादा पानी मिलाऊंगी क्योंकि ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग हो चुका है और गाढ़ा सा घोल था इसका, और गैसेस भी इसमें बन चुकी हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने पूरा जग भर लिया है। अब मैं इसको अपने प्लांट्स में यूज़ करूँगी। इसको आप किसी भी प्लांट में दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स यही थी मेरी आज की वीडियो। अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और थैंक यू फ्रेंड्स मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू.